हेलो स्टूडेंट्स, आज का क्वेश्चन है the first term of an A P is three. तो फर्स्ट टर्म दे रखी है, the last term is eighty three, last term दे रखी है, and the sum of all the terms is nine nine hundred three, ठीक है, और हमें सम भी दे रखा है। Find the number of term and common difference of the A P. तो दो चीज़ निकालनी है, एक तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं और दूसरा common difference कितना है, ठीक है। पहले जो चीज़ें दे रखी हैं, तो फर्स्ट टर्म दे रखी है, फर्स्ट टर्म को हम क्या बोलते हैं, ए, तो ए is equal to उसने हमें दे रखा है थ्री, ठीक है। फिर उसने हमें लास्ट टर्म दे रखी है, वो कितनी है, एट्टी थ्री, और उसने हमें सम दे रखा है मतलब एस एन, वो कितना है, नाइन हंड्रेड थ्री। तो जो जो हमें दे रखा है पहले हमने वो लिख दिया, ठीक है। नेक्स्ट काम क्या करेंगे हम, अब हम लिखेंगे एनथ टर्म हमें निकालनी, क्योंकि नंबर ऑफ टर्म तो हमें नहीं पता है। तो एनथ टर्म के लिए हम क्या फॉर्मूला लगाएंगे, is equal to A plus N minus one D, है ना, यही लगाएंगे ना। अब हमें यहाँ पर एनथ टर्म तो पता है, लास्ट टर्म तो हमें पता है कितनी है, एट्टी थ्री है, है ना, और ए भी हमें पता है कितना है, थ्री है, और एन माइनस वन डी ये तो हमें नहीं पता है। तो अब हम क्या करेंगे, देखो इस थ्री को मैं इधर ले जाऊंगी तो eighty three minus three is equal to N minus one D, तो कितना हो गया ये, eighty is equal to N minus one D, ये हमारा हो गया, है ना। <clears throat> अब नेक्स्ट काम क्या करेंगे, ये हमारी हो गई इक्वेशन वन, इक्वेशन वन हो गई, ठीक है। नेक्स्ट काम हम क्या करेंगे, अब हम एस एन वाला फॉर्मूला है, सम हमें दे रखा है, S N is equal to क्या होगा, N by two A plus L. L क्या है, लास्ट टर्म, लास्ट टर्म तो हमें पता है, एस एन भी हमें पता है कितना दे रखा है, नाइन हंड्रेड थ्री है ना, नाइन हंड्रेड थ्री दे रखा है। तो nine hundred three is equal to N by two, और एन तो हमें अभी तक नहीं पता है, ए हमें पता है थ्री, और लास्ट टर्म भी हमें पता है कितना है, एट्टी थ्री, ठीक है। क्या करेंगे, देखो इस टू को तो मैं इधर ले जाऊंगी तो ये इधर किस में हो जाएगा, मल्टीप्लाई में हो जाएगा, is equal to N, और इन दोनों को मैं ऐड कर दूंगी तो कितना हो जाएगा ये एट्टी सिक्स, ठीक है। अब क्या करेंगे हम इससे इसको टू थ्री जा सिक्स, जीरो, टू नाइन जा एटीन, तो ये तो हमारा एटीन जीरो सिक्स हो गया, is equal to ये हो जाएगा हमारा एन इंटू एट्टी सिक्स। अब क्या करेंगे, एन की वैल्यू निकल जाएगी हमारी one eight zero six upon eighty six is equal to N, है ना। और जब हम इसको काटेंगे, काटते हैं टू से काटते हैं, चलो टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स, टू नाइन जा एटीन, जीरो, टू थ्री जा सिक्स। अब किससे कर सकता है ये, हम्म, ये इससे कट जाएगा ट्वेंटी वन टाइम्स, ठीक है। तो एन की वैल्यू कितनी आ गई हमारी, ट्वेंटी वन। एन की वैल्यू हमने निकाल ली। अब हमें क्या करना है, आ, मतलब नंबर ऑफ टर्म भी पता चल गया। हम इसको क्या करेंगे, एन की जो वैल्यू निकाली ना इसे इक्वेशन नंबर वन में डाल देंगे। किसमें करेंगे, इसको पुट कर देंगे इक्वेशन नंबर वन। पहले मैं इक्वेशन नंबर वन लिख देती हूँ, क्या है, eighty is equal to N minus one D, ये हमारी इक्वेशन नंबर वन है। तो eighty is equal to N, N अभी हमने निकाला कितना, twenty one minus one D, eighty is equal to twenty D. अब हमें डी निकालना है तो एट्टी अपॉन ट्वेंटी, हाँ ये मल्टीप्लाई में तो नीचे चला गया, डिवीज़न में हो गया, टू फोर जा एट, तो डी की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, फोर। common difference भी हमने निकाल लिया है ना। क्या लिखेंगे हम, hence the number of terms, the number of terms are twenty one and common difference, common difference वो भी हमने निकाल लिया था ना, कितना है, फोर, ठीक है। यही हमारा आंसर है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है please please like share subscribe जरूर कर दें, फॉलो जरूर कर दें प्लीज़।